नमस्कार मित्रों, Soul Journey-Satyuga में फिर से आपका स्वागत है और हर रोज की तरह एक छोटे से विषय पर हम चर्चा करेंगे, डिस्कस करेंगे। अपने अनुभवों को आपके साथ शेयर करती जाती हूँ और जब जो मन में विषय आए वही मैं आपसे शेयर कर लेती हूँ। ज़्यादा सोच समझ के कोई बात नहीं करती हूँ, पर जो ज़िंदगी के सत्य अनुभव हैं, जो अनुभव मैंने किए, जो मेरे जीवन को रूपांतरित करने के काम आए, मैं उन अनुभवों की आपसे बात करती हूँ। तो पिछले कुछ वीडियो में हमने समझा, बहुत से वीडियो मैंने अपलोड किए हैं चैनल पर, बहुत सारे विषयों पे मैंने आप लोगों से बात भी की है, बहुत कुछ है जो मैंने आपको शेयर किया है और वो ज़िंदगी के सत्य अनुभव है। कोई भी चीज़ कहीं से उठाकर आपसे शेयर नहीं की है, पर जो ज़िंदगी में जब जब जैसे अनुभव हुई उसी को मैंने आपसे साझा किया। तो मन में कई बार प्रेरणा होती है कि ये विषय आपसे शेयर करना है या इस बात पे आपसे चर्चा करनी है। तो आज मन में बहुत बार लगातार आ रहा था कि फाइनेंशियल अबंडेंस के बारे में आपसे बात की जाए। आध्यात्मिक जागृति के लक्षण अगर हम देखें, आध्यात्मिक जागृति के पथ पर अगर हम आगे बढ़ते हैं तो फाइनेंशियल फ्रीडम, फाइनेंशियल गेन भी ज़रूरी होता है। एक व्यक्ति तभी अपना पूरा ध्यान अपने इनर डेवलपमेंट या इनर ग्रोथ की तरफ ले जा पाता है जब वो बाहर से परिपूर्ण हो, उसके जीवन में किसी प्रकार का संघर्ष ना हो, उसकी रोजिंदी ज़रूरत पूरी हो रही हो, तब जाके वो आत्म जागृति की ओर आगे बढ़ पाता है, भीतर सेल्फ अवेकनिंग की प्रोसेस पे कॉन्सेंट्रेट कर पाता है। पर ये बाहर और भीतर दोनों अलग-अलग नहीं हैं, दोनों एक ही सिक्के की दो बाजुएं हैं। अगर अंदर अनुभव में अवेकनिंग होगी, जागृति होगी, अवेयरनेस होगी, तो बाहर कभी किसी प्रकार का संघर्ष या ब्लॉकेजेस आएगा ही नहीं। और अगर बाहर किसी प्रकार का संघर्ष नहीं है, बाहर हर प्रकार की फ्रीडम है, तो अवेकनिंग करना आसान हो जाता है, अवेकनिंग की ओर जाना भी आसान होता है। पर यहाँ विपरीत बातें हैं, थोड़ा सा विरोधाभास है कि जो अबंडेंस में है, जो हर प्रकार के सुख सुविधा साधन को जी रहे हैं, वो उनका ध्यान अभी अवेकनिंग की तरफ नहीं जाता है। उनका ध्यान जिंदगी के जो टेम्पररी सुख दुख के अनुभव हैं और जो अपनी ही मस्ती में जो जी रहे हैं, उनका ध्यान भीतर की ओर कभी नहीं जाता जब तक उनके जीवन में कोई अवरोध नहीं आता। और मज़ेदार बात यह है कि जिनके जीवन में बहुत से अवरोध हैं, उनका ध्यान पहले भीतर की ओर जाना शुरू हो जाता है।
तो ये दोनों विरोधाभास हैं कि अंदर और बाहर दोनों बैलेंस करना। अब अब प्रॉस्पेरिटी की हम बात करते हैं कि एक व्यक्ति के जीवन में बिना संघर्ष के उसकी ज़रूरतों का पूरा होना, उसकी हर इच्छाओं का पूरा होना और हर प्रकार से सेटिस्फेक्शन पाना कैसे हो सकता है ये? एक व्यक्ति अगर अंदर से ही अबंडेंट हो, अंदर से ही फुलफिल्ड महसूस करता हो और प्रॉस्परस फील करता हो, तो बाहर की प्रॉस्पेरिटी तो संभव है कि बाय डिफॉल्ट आएगी। फिर कम होगा या ज़्यादा होगा पर वो प्रॉस्परस होगा। हर छोटी सी चीज़ में भी वो सुख अनुभव कर पाएगा, सेलिब्रेशन कर पाएगा और और आगे बढ़ पाएगा। पर अगर जब भीतर प्रॉस्पेरिटी नहीं है, अंदर वो अनुभव नहीं है, तो बाहर की छोटी सी चीज़ भी उसे बहुत बड़ी पहाड़ जैसी लगती है। कोई काम न बना, हताश हो जाता है, निराश हो जाता है, क्योंकि भीतर प्रॉस्पेरिटी नहीं है। भीतर वो कुदरत के साथ का, प्रकृति के साथ का कनेक्शन नहीं है और इस वजह से वो बाहर छोटी सी भी हलचल होती है, छोटा सा भी संघर्ष आता है और अंदर ज़्यादा हताश हो जाता है। परिस्थितियां छोटी सी होती हैं, बहुत छोटी सी, माइनर, पर फिर भी वो उसे बहुत बहुत बड़ी लगती हैं। और जीवन में फिर बड़ी परिस्थितियां आए उसकी तो बात ही छोड़ दीजिए। तो इस अवस्था को बैलेंस कैसे करना है? तो कि सेल्फ अवेकनिंग की ओर जाने के लिए पहले भीतर की प्रॉस्पेरिटी को जानना जरूरी है। आप अपनी ज़रूरतों के प्रति कैसा महसूस करते हैं? पहला सवाल, आप अपनी ज़रूरतों के प्रति कैसा महसूस करते हैं? आप अपने प्रति कैसा महसूस करते हैं? आपका और अपनी ज़रूरतों के बीच का आपका संबंध कैसा है? ये दो तीन सवालों पे जरा गौर फरमाइएगा। आप अपनी ज़रूरतों के प्रति कैसा महसूस करते हैं? आप अपने संबंध में कैसा महसूस करते हैं? और आप अपने और अपनी ज़रूरत दो के बीच के संबंध को कैसा जानते हैं? Do you feel that you deserve all kind of happiness, luxury, सारी सुख सुविधा, ऐशो आराम? Do you feel that you deserve this? अगर आप भीतर से महसूस करते हैं कि yes, you are worthy of everything, you are worthy of goodness, आप आप भीतर से महसूस करते हैं कि हाँ, आप प्रॉस्परस हैं, आपकी हर सुख सुविधा आपको मिलती है और आप उसके लिए योग्य हैं, तो बाहर कोई रोक नहीं सकता है आपको उनसे मिलाने के लिए, आप तक उन ज़रूरतों को पहुंचाने के लिए। तो प्रॉस्पेरिटी का पहला नियम है तीन सवाल पूछना अपने आप से। How are you feeling about yourself, how are you feeling about your needs, and what is the connection between you and your needs. कैसा महसूस करते हैं आप अपने बारे में, कैसा महसूस करते हैं आप अपनी ज़रूरतों के बारे में, और आपका और आपकी ज़रूरत के बीच का संबंध क्या है। पहले इस संबंध को अगर ठीक किया जाए, आपका अपने साथ का संबंध ठीक किया जाए, आपका अपनी ज़रूरतों के प्रति रवैया अगर बदला जाए, और आप दोनों के बीच का जो संबंध है उसे ठीक किया जाए तो प्रॉस्पेरिटी आने से आपको कोई रोक नहीं सकता है। ये पहली बात है। अब दूसरी बात भी जरा गौर विचार कर लेते हैं। दूसरी बात क्या है? तो कि एक व्यक्ति अपनी जड़ों से जितना जुड़ा होता है, जैसे एक वृक्ष की कल्पना करें आप, एक बड़ा सा पेड़, उस पेड़ की, उसके विकास की अगर बात करनी हो, उसके डेवलपमेंट की बात करनी हो, उसके फल फूल की बात करनी हो, तो उसका पूरा आधार, उसके फल कैसे आ रहे हैं या उसके फूल कैसे आ रहे हैं, उसका विकास कितना हुआ है, उसका पूरा आधार वृक्ष की जड़ें कितनी जमीन में गहरी उतरी है उस पर होगा। वृक्ष जमीन में जड़ें गहरा लेता है, फैला लेता है और नीचे से धरती से पोषण ले लेता है, अपनी बाहें फैला लेता है और सूरज से किरणें ले लेता है अपने फलने फूलने के लिए, अपने रंग को पैदा करने के लिए, अपने फल को पैदा करने के लिए। तो इस इस वृक्ष से अगर अगर उदाहरण लें तो उसकी जड़ें जमीन में जितनी गहरी जाएगी उतना वो पोषण पाएगा और उतना ही ऊपर विकसित होगा। तो इसी तरीके से आपके जीवन में अगर सुख समृद्धि की फल फूल लगे, सुख समृद्धि के फल फूल लगे, आपका विकास हो, आप आगे बढ़े, आप आप जितना चाहे मर्जी सक्सेसफुल हो जाए, कमा लें, प्रसिद्धि हासिल कर लें, चाहे कितना आगे बढ़ जाए, पर आगे कब बढ़ेंगे? जब आपका विकास निर्भर होगा आपकी जमीन पर, यानी कि आपने अपनी जड़ें अपनी जमीन में फैलाई होगी। वृक्ष की जड़ें तो जमीन है, यानी कि उसकी माई बाप जो हैं, उसके पेरेंट्स, उसका पालन पोषण करने वाली धरती माँ है। वृक्ष फलित ही होता है माँ के गर्भ में, यानी कि धरती के गर्भ में। वृक्ष को माँ के गर्भ में डालना पड़ता है, उस बीज को, वृक्ष के उस बीज को माँ के गर्भ में यानी कि धरती के गर्भ में डालना पड़ता है। वहां उसका सेवन होता है, उसकी देखभाल होती है, फिर उसमें से अंकुर पैदा होता है और फिर धीरे धीरे से उसमें एक पौधा और एक वृक्ष बनता है, फिर वो फल फूल देता है। तो इसी प्रकार से एक व्यक्ति की जड़ें हैं उसके माता पिता। पहले वो सोल के रूप में माँ के गर्भ को चुनती हैं, फिर माँ के गर्भ में आती हैं। माँ के गर्भ में फादर के योगदान से ही तो आती है, तो माँ बाप दोनों का योगदान इक्वल है। और माँ के गर्भ में फिर नौ महीने पोषण लेती हैं, विकसित होती हैं, शरीर धारण करती हैं और फिर पैदा होती हैं। पैदा होने के बाद शरीर का अस्तित्व आता है, कुछ साल और भी प्रोटेक्शन मिलता है मदर और फादर का, और फिर वो इंडिविजुअल सेल्फ के रूप में कन्वर्ट होती है। तो आप आज अपने आप को जितना भी विकसित हुए देखते हैं, तो पहला योगदान तो आपके माता पिता का है।
तो आपका विकास आपके जीवन में जितना ज्यादा आप चाहते हैं, उतनी ही जड़ें आपके माता-पिता के साथ आपकी मजबूत होनी जरूरी है। अब आप ऊपर ऊपर से अगर देखें कि आपके माता-पिता के साथ की जड़ें, यानी कि आप माता-पिता की सेवा करते हैं या उनको पैसे दे देते हैं या उनके साथ दो अच्छी बातें कर लेते हैं, इट डजेंट मीन दैट कि माता-पिता के साथ आपके रिश्ते बहुत अच्छे हैं। कभी आंख बंद करके ऊर्जा किस तरह से अपने माता-पिता को अपने सामने देखें और फील करना शुरू करें कि क्या वो रिस्पेक्ट, क्या वो प्रेम, क्या वो आदर सम्मान आपको अपने माता-पिता के लिए महसूस होता है। बहुत से डायनामिक है इसमें भी। जैसे कई बार बच्चे माँ-बाप से बड़े हो जाते हैं, माँ-बाप को जज करने लगते हैं, माँ-बाप से बहुत सारे खट्टे मीठे अनुभव होते हैं, फरियादें होती हैं, गुस्सा होता है, या फिर उन्हीं के कुछ नकारात्मक गुणों को भी बच्चे पैदा अपने में ले लेते हैं ड्यू टू ब्लाइंड लव। तो इन सब की वजह से एक व्यक्ति अपने जीवन में संघर्ष करता है। एक वृक्ष फल फूल नहीं पाता है, फैल नहीं पाता है। इसी तरीके से एक व्यक्ति अपने जीवन में संघर्ष करता है और यह संघर्ष अगर सॉल्व करना हो तो किया जा सकता है, किया जा सकता है। कैसे? माता-पिता से अपनी जड़ों को मजबूत बना के। पहले चेक करना पड़ेगा माता-पिता के साथ आपकी जड़ें कैसी हैं, उनके साथ आपका रिश्ता कैसा है। कहने के लिए मीठा मधुर, कहने के लिए रिस्पेक्टिव, या फिर वाकई ही वो आदर, वो सम्मान, वो ग्रेटिट्यूड आप फील करते हैं। तो एक सूत्र आज मैं देती हूँ, जो भी व्यक्ति राइट डायरेक्शन पाना चाहता है उसके लिए है फादर की ऊर्जा। सही दिशा, सही रास्ता आपको सिर्फ और सिर्फ आपके फादर दे सकते हैं। और कहा जाता है कि माँ का चेहरा जितना बड़ा, जो एक व्यक्ति माँ का चेहरा जितना बड़ा देख पाता है आंख बंद करके, वो ग्रेटिट्यूड, वो प्रेम, वो आदर सम्मान, माँ का चेहरा जितना बड़ा, उतनी ही सफलता आपके जीवन में बढ़ती है। तो समझ लीजिए सफलता के दो सूत्र हैं। पिता दिशा देते हैं, अगर सही दिशा होगी तभी सफलता काम आएगी, वरना कई अनुभव ऐसे भी होते हैं कि कोई भी काम करूं बड़ा सफल होता हूं, काम तो बड़ा सक्सेसफुल हो जाता है पर टिकता नहीं है, कुछ समय में बदलाव आ जाते हैं। फादर वुंड है यहाँ पे। तो सक्सेस का अगर पूरी दुनिया में, पूरे ब्रह्मांड में अगर कोई सूत्र ढूंढना हो तो मदर और फादर हैं। फादर डायरेक्शन देंगे, सही दिशा, और माँ आपको सफलता देगी। जितना बड़ा चेहरा माँ का, उतनी बड़ी सफलता, और जितने स्पष्ट, क्लियर, रिसेप्टिव रिलेशन फादर के साथ के, उतने क्लियर डायरेक्शन।
और दिशा और सफलता दोनों साथ में मिल जाए तो, सही दिशा मिल जाए तो सफलता मिल जाएगी। पर कई बार ऐसा भी होता है कि सही दिशा तो मिल गई, सही दिशा में काम करो, पर चाहे उतनी सफलता नहीं है। चेक योर मदर्स वुंड, आपकी माँ के साथ के रिश्ते चेक करिए और यकीन माने यह सूत्र आपको बहुत काम आएगा। तो फाइनेंस के रिगार्डिंग सुबह से आज मेरा मन कर रहा था कि मुझे आपसे बात करनी है और आपको गाइड करना है, तो होप ये वीडियो आपके लिए उपयोगी साबित हो और इसके बारे में और भी आगे ज़रा और डिटेल से भी चर्चा करते रहेंगे जब भी मौका मिलेगा। तब तक के लिए धन्यवाद।